तो इस तरह से अगर आप चार्ट को रीड करना शुरू करेंगे तो आप डायरेक्शन को प्रेडिक्ट कर पाएंगे। हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें आज के दिन एक काफ़ी अच्छा breakout देखने को मिला है और अगर ये स्टॉक breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है हमारे पास WOCKPHARMA का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस स्टॉक को क्यों सिलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था अराउंड 285 के आसपास, फिर हमने इसको डिस्कस किया अराउंड 350 के आसपास और अभी जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है अराउंड 560 के आसपास। तो ऑलमोस्ट ये डबल होने वाला है। तो इसलिए मैं आपको हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि अगर आपने इनिशियल में अगर breakout को फाइंड आउट कर लिया तो आपको काफ़ी बेहतरीन रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे और एक यहाँ पर सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखना है जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो 508 रुपीज़ का जो लेवल था ये लास्ट टाइम हमें जुलाई 21 में देखने को मिला था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। ऑलमोस्ट थ्री इयर्स के बाद ये 508 रुपीज़ का जो लेवल है इसका हमें breakout देखने को मिल रहा है। तो इसे हम लोग कहते हैं multi year breakout. Any breakout which happen after one year is known as multi year breakout. और आप एक यहाँ पर पैटर्न ड्रॉ कर सकते हैं जिसे हम लोग कहते हैं inverted head and shoulder pattern, जिसका हमें आज के ट्रेडिंग सेशन में एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है inverted head and shoulder pattern का breakout. एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जो पैटर्न होता है ये बुलिश इन नेचर होता है। That means कि आपको breakout के डायरेक्शन में एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। आप यहाँ पर ये भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेज में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 560 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है फोर थर्टी रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 585 का, सेकंड टारगेट है 670 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 740 का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है AVTNPL का और ये रहा इसका चार्ट।
अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखना है जिसे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि जो 99 रुपीज़ का जो लेवल है ये काइंड ऑफ एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा था। जब भी प्राइसेस के पास आता था हमें डाउन साइड में एक मूव देखने को मिलता था। बट आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है रेजिस्टेंस का breakout. उतना ही नहीं, आप एक यहाँ पर पैटर्न भी ड्रॉ कर सकते हैं और इसके लिए मैं ट्रेंड लाइन का यूज करने जा रहा हूँ। अगर आपको ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना नहीं आता है तो इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, आपको जब भी टाइम मिले आप उसे जाके देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि इस स्टॉक ने एक kind of ascending triangle pattern बना रखा था एंड आज के दिन हम इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपेरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 110 रुपीज़ के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि ये जो ट्रेंड लाइन है एक काइंड ऑफ सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है। जब भी प्राइस इस लेवल को टच करती है हमें अप साइड में एक मूव देखने को मिलता है। तो हम लोग अपना स्टॉप लॉस भी यही रखेंगे कि अगर कोई भी कैंडल इस ट्रेंड लाइन के अगर नीचे अगर क्लोज कर देगी तो हम लोग अपनी पोजीशन को एग्जिट कर देंगे। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा डबल वन सेवन का, सेकेंड टारगेट है वन ट्वेंटी फोर का एंड थर्ड टारगेट है वन थर्टी फाइव का। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है HITECH का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। एक सिंपल सा पैटर्न और इसे हम लोग कहते हैं पोल एंड फ्लैग। तो याद रखिएगा, आप जब भी ट्रेडिंग या इन्वेस्टिंग करें आपके स्टॉक सिलेक्शन का जो रीजन है वो पूरी तरह से क्लियर होना चाहिए। इससे क्या हो कि आप लॉन्ग रन में आप एक काफ़ी बेहतरीन पैसा बना सकते हैं। तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि इस स्टॉक ने एक kind of pole and flag pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है पोल एंड फ्लैग पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस करेंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब हम लोग चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करेंगे और ये फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे कि इस कंपनी का ऑल टाइम हाई क्या था और ये कंपनी कब लिस्ट हुई थी। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि जो कंपनी लिस्ट हुई है समवेयर इन 2018 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था समवेयर अराउंड 158 रुपीज़ के आसपास, जिसका हमें आज के दिन एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकंड रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout, that is also known as ATH। अब बात करते हैं लेवल्स की।
तो अगर ये स्टॉक 170 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है one forty five rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। तो देखिए जब भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो अप साइड में उसके पास कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुंह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए मेरे पास हंड्रेड क्वांटिटी है, स्टॉक जो है वो टेन परसेंट का मूव दिखाता है, तो ये पूरी तरह से मेरे ऊपर डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैं फाइव क्वांटिटी बुक करूँ या टेन क्वांटिटी बुक करूँ, और इस पर भी डिपेंड करेगा कि यहाँ पर मैंने अपने कैपिटल का कितना परसेंट डिप्लॉय किया है। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टॉक, और ये है JSWINFRA का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। तो एक चीज़ तो आपको काफ़ी क्लियर दिख रहा होगा आज का वॉल्यूम। तो इस तरह से अगर आप चार्ट को रीड करना शुरू करेंगे तो आप डायरेक्शन को प्रेडिक्ट कर पाएंगे। अब बात करते हैं कि आज हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है। तो एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखना है जिससे समझने में कोई भी दिक्कत ना हो। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of cup and handle pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है कप एंड हैंडल पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 240 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो क्या रहा है two twenty rupees closing basis पर। अब बात करते हैं टारगेट की। हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 248 का एंड इसके बाद जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई के पास चला जाएगा। तो ये जो स्टॉक है काफ़ी अपने नियर ट्रेड कर रहा है अपने ऑल टाइम हाई के पास, तो इस पर नज़र बना के रखिएगा, आने वाले समय में आपको बड़े मूव्स देखने को मिल सकते हैं। अब आइए देखते हैं इसका लास्ट स्टॉक, और ये है NIITMTS का, और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे और एक यहाँ पर अगेन सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन, चीज़ों को बिल्कुल ही आसान रखना है। तो आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि इस स्टॉक ने भी एक kind of cup and handle pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है कप एंड हैंडल पैटर्न का breakout. उतना ही नहीं, आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि इस कंपनी का जो ऑल टाइम हाई था वो समवेयर अराउंड 511 के आसपास था, जिसका हमें आज के दिन एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो सेकेंड रीजन इस स्टॉक को जो सेलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का breakout. आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर पाएंगे कि जो आज का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस कई डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस breakout को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की।
तो अगर ये स्टॉक 525 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो, जहां से प्राइस ने लास्ट टाइम एक रिवर्सल दिखाया था, जो कि आ रहा है four fifty five rupees closing basis पर। अगर बात करेंगे टारगेट की, जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया कि अगर कोई भी स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई पर ट्रेड करता है तो उसके पास अपसाइड में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है और स्टॉक कितना भी ऊपर जा सकता है। तो ऐसे केसेस में हम लोग हर एक फाइव टू टेन परसेंट के मुंह पर पार्शियल प्रॉफिट बुक करते हैं। I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.